तो वहीं दोर्ग के सेवती गाउ में रिदय विदारा घटना हुई है गाउ में एक तेज रफतार वाहन ने 7 साल की बच्ची को रौन दिया जिससे बच्ची की सड़क पर ही मौत हो गई बताया जा रहा है कि बच्ची स्कूल के बाद वापस अपने घर लोट वही थी इसी दोरान ये हादसा हो गया हादसे में जिस बच्ची की मौत हुई है इस दर्धनाक हादसे के बाद इस्थानिये लोगों ने बीच सड़क पर ही हंगामा करना भी शुरू कर दिया सड़क जाम होने के कारण पुलिस मौके पर पहुची और लोगों को आश्वासन दिया कि जल्द से जल्द आरोपी ड्राइवर को गिरफतार कर लिया जाएगा पुलिस ने अग्यात मालवाहक ड्राइवर के खलाफ मामला धर्च करके जाज भी शुरू की है